को यह इति हैं आप सभी उम्मेद करती हूं सभी बच्चे हस्ट पुष्ट सवस्थ होंगे तो भी आपको लाश करा कर आगे हम करने माले हैं आपको अनिमल बस बता के गई थी की यह आपके बसिधा हैं कि इनको याद रखना चैसे कैसे हैं क्या है यह सारी चीज हम करने वाले हैं ठीके तो यहां पर यह चीज मैंने आपको बताई थी कि पहला basis होता है arrangement कि आपकी विवस्थित किस प्रकार से है कोशी का दूशरी है body symmetry कि याने कि सम्मिती कैसे है तीसरा है nature of silom की प्रगुहा की प्रकरती कैसी है ठीके hello everyone how are you all do like the session guys if you like the session then do like please ठीके don't be conjuice चलो अब यह मैंने आपको बताई थे कि इतनी सारे phylum है आपके इतनी सारी classification है परन्तु सबसे पहले मैंने जो basis बताई है उसके basis के हिसाब से इसको सबसे पहले हम कर लेते हैं divide देखो सबसे पहला मैंने क्या कहा था कि classification of animals में सबसे पहला basis होता है आपका एक आधार पे विभाजित है यानि कि organization cellular है कोश किये है और दूसरी तरफ मैंने वो रख दिये जिसके अंदर आपके कोशी का जो है टीशू के उसमें है या फिर body की form में है ठीक है तब मैं सबसे पहला basis रखती हूँ विभाजित करती हूँ तो मैं देखती हूँ कि बही सिर्फ एक ही kingdom ऐसा है जो cellular basis के उपर कारे करता है वो है आपका porifera इसके इलावा कोई भी ऐसा आपका phylum नहीं है जो कि cellular में आता हो जिसके अलग-अलग से cell कारे करते हूँ ठीक इसके बाद मैंने कहा tissue और body मैंने एक उसमें रखी थी तो मैं चाहती हूँ कि tissue और body वालों को मैं अल तरफ वाली body वालों को मैं एक तरफ रख़ँ मैं इनको एक तरफ रखतों दे रही हूं टीशू के अंदर मैं देखती हूँ कि आपके सिर्फ और सिर्फ दो फाइलम आते हैं, कितने फाइलम आते हैं सिर्फ और सिर्फ दो फाइलम आते हैं, वो कौन से जो आपके यहां पे दो नंबर पे रखे हुए हैं, सिलन्ट्रेटा और टीनोफिरा, कौन से कौन से, सिलन्ट् सब्सक् intent पुर्ष में वाले में रख दीटी अब किसी का नाम है नहीं नहीं इस इसे पढह इसे जल्ए जम्य अनवत वाले में सब्सक्राइब वह कि अब बात आती है कि क्या दस्ट बेसिस हम अजमाते हैं कौन से वाला अजमाते हैं दूसरे वाला बेसिस हम यहां पर ले के आते हैं दूसरे वाला बेसिस कौन से आ जाएगा आएगा आपका सिमिट्री वाला सिमिट्री वाला आएगा तो हम यहां पर यह देखते हैं कि जो आपके टीशू वाले होते हैं यह टीशू वाले आस्यमिट्रिक होते हैं कैसे होते हैं आस्यमिट्रिक रेडियो सिमिट्रिक होते हैं रेडियल होते हैं टीशू सिलन्ट्रेटास टीनोफूरा दोसरे सिस्ट इस्ट क्या जाती हैं सिमिट्री और सिमिट्री भी यही से कैसे कवर होगी कि आपके जो टीशु वाले होते हैं अरिये रकते हैं ठीक हैं और बॉडी वाले जो रखेंगे बोड़ी वाले symmetry रखते हैं bilateral, कौन से symmetry रखेंगे, bilateral symmetry रखेंगे, अब bilateral होने के बाद हमारा एक basis और आ जाता है, कि आपका pseudo silomate, या फिर आपका our silomate, फिर तीसरा classification इधर आता है, यानि तीसरा classification हमारा इधर से इधर आएगा, अगर नॉर्मली एक सिंपल सी चीज में लिखू तो यह आपका पहला basis पे अलग हो जाता है, यह पहला classification पे अलग होता है, यह दूसरी classification पे अलग होते हैं और यह बाकी के बाकी यह तीसरी classification पे अलग होएंगे, अब यहां से bilateral के अंदर इतने सारे हैं, तो यहां पे मैंने 3 कैटेगरिय आपकी बताई थी, silomate, asilomate और हर्ट हमें चाहता है उसके बाद शुडो हर्ख आपका है को तो आपको कहते है तो आप कर यहां पर दूसरा यहां पर आजाएगा जितने भी है यह सारे के सारे सिलो में हो जाते हैं कौन से हो जाते हैं, सिलोमेट हो जाते हैं, बहुत एजी सा, कुछ भी इसके इंदर नहीं है, जिस एक पीछे वाले का, मैं रिवीजन दे रही हूं आप सभी को, ठीके, हाँ, अभी हम, ओके, कोड़ेटा और नोन केड़र के बीच की कड़ी, बिल्कुल, बॉड़ी, प्लेट पोर, छेद, फैरा, जो बीर करके रखता है, जिसके अंदर होते हैं, यानि एक ऐसा जीव, जिसके अंदर आपके छोटे-छोटे छेद होते हैं, कहलाता है पोरी फैरा, नॉर्मिली, कुछ इस प्रकार की आप चीज़े देखती हैं, अच्छे, एक वर्ड में यूज करती ह ग्ले सब आपके सब्से कः, सब्से करें, लोग देखता होगा रफीज़, लड़ के अच्छ के पहले एचंच सब्से की आपके रिचोटे-चोटे-छोटे-छोटे-चोटे-चोटे घहरी चुटे-पैरे, पढ़ने हैं वो हम यहां पर लिख लेते हैं लिख लेंगे कि सबसे पहली चीज की पोरी फैरा के अंदर आपके क्या होते हैं चोटे-चोटे छेद होते हैं यानि कि पोर बीरिंग होती है पोर बीरिंग होती है हिंदी वालों आप ऐसे भी लिख सकते हैं जिसके अंदर छिद होते हैं सबसे पहली चीज क्या आती है definition भी यहीं पे आती हूँ मैं करती हूँ छीके दूसरी चीज multicellular होते हैं बहु कोश्किय होते हैं अगर आपको लगता हो एक कोश किया है तो नहीं यह आपके कैसे होते हैं बहु कोश किया होते हैं ठीके, अब अगर बात करूँ, मैं किस चीज की कोश्क की है, दूसरी चीज, यू केरियोटिक होते हैं, प्रो केरियोट भी नहीं होते, कैसे होते हैं, यू केरियोट, आपका अच्छे से यहापे न्यूकलिस डैवलप होता है, यू केरियोट, ये तो I think, आपको मैं ऐसे कैसे लिख दूँगे, तो Hindi वाले भी समझ जाएंगे, इसके अंदर ऐसा कुछ है नहीं है, आपकी चीजे, ठीक है, और तीसरी चीज, चोथी चीज आपे क्या हो जाएगी, फिर हो जाएगा ये, कि भाईया, इसके अंदर जो male female होता है, वो एक के अंदर ही आते हैं, जहां से प यहां पे यह होगा कि स्पंज, शुकरानू भी यही आपका छोड़ेगा, और अवम, अंदानू भी यही छोड़ेगा, एक ही ओर्ग्यानिजम के अंदर दोनों के दोनों जीव होंगे, नर्भी, मादा भी, ये स्पंज के अंदर बात हो रही है, चोथी चीज, चोथी कर दाइजेशन होता है यहां पर intercellular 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 का मतलब होता है खी ओलग- elleग कोशिका ओखा अलग-aeda digestion होगा ठीक है intercellular होगा कोशिका के अंदर होगा कोशिका के अंदर अंदर होगा यह atf ठीक itet रिच आप के आगे till पॉइnt वो है कि यहां पर流ट केन tu r About a यहां पे कया होता है क्या होता है क्या होता है क्या हम कशुच का नीक आ यहां पर में पॉप्र Radio deja ठीक है यह क्या करेगा पाने सोखेंगा यहां से अपने एसे पोरसे पानी शोखे के बाहर निकाल देगा, पानी फिर सोखेगा, यानि उसके खाने पीने की चीज अंदर आ गई है, पानी अंदर आया, खाने पीने की चीज़े आई, अपने अपने सेले, हर एक सेले अपने खाने पीने की चीज़े का ठेकी, अपना वेस्ट बदले में दे दिया, फिर ये बाह स्थाई होते हैं, स्थाई होते हैं, मुवमेंट नहीं होते हैं, नोन मुवेबल, नहीं होते हैं, मुवमेंट नहीं करते हैं, जहां पे उग वही पे जीवन काल इनका जाएगा, ठीक है, बहुत बेसिक सी चीज है, बहुत छोटी सी चीज है, इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि जो आपको समुझ में ना आया, अगर फिर भी नहीं आता है, तो आप मुझे बता सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीके, उसके बाद आपका जो next point आता है, ये आता है, कि आपके ये sexually भी reproduce करते हैं, sexually भी reproduce करते हैं, और साथ में asexual भी reproduce करते हैं, आप सब को पता होगा य करके ब्तालिज़गा करें मुंत एक नियुकेंज़ इस्ट रही हो recognized ijb तरीक्हें जो सब्सक्राइब किस्टी you can come back and विखन्डन वियाते आप परघने यानी कि इस चीज़ को याद रखेंगे कि पॉरीफेर एकलोत्स एकसा फाइलम तप्लूम जो कि विक्न्डन करता है, fragmentation करता है क्यों, cell के basis पे काई रहे हो रहा है सारा tissue के basis पे कर रहा थो तो आदे-आदे tissue नहीं हो सकते वहाँ पे तो यहाँ पर यह चीज इंपॉर्टेंट है बहुत सयंकिता ठीक है ओके चलो आगे चलो इसके बाद यहाँ पर इसके कुछ examples आजाते हैं कुछ examples लिख लिए चीज के examples थोड़े आपको paper में पूछे जा सकते हैं कि आपकी क्या-क्या चीज़े किधर किधर पूछे जाती हैं, ठीक है तो examples में लिख लेंगे एक बार चलदी से फटा-फट से example सबसे पहले आपको साइकन साइकन आता है, जिसको हम sponge कहते हैं I'm so good I'm so good and how are you साइकन, spongila spongila और you spongia यह इसके example हो जाते हैं और यही आपके normally पूछे भी जाते हैं यही normally क्या होते हैं, पूछे भी जाते हैं तो आपका यहां से I hope की सारा का सारा जो है clear हो गया होगा अगर किसी को नहीं हुआ है तो आप मुझे बता सकते हैं ऐसे कोई दिक्कत वाली तकलीफ वाली बात है नहीं जल्दी से मुझे इसका screenshot ले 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 अगर आप लेना चाहते हैं नहीं तो मैं आगे बढ़ती हूँ ठीके और you sponge यहा को हम बात sponge भी कहते हैं इसको हम क्या कहते हैं बात sponge भी कहते हैं पुराने टाइम पे इनका नहाने धोने में इस्तमाल होता था ठीके ओके बहुत सही अंकिता पारिक बहुत सही वेरी गुड आगे एक चीज़ लिख ले ना सारे के सारे एकवेटिक होती हैं एकवेटिक पानी में होते हैं ठीके चलो इसके बाद आपका second number पे फाइलम आता है जो है silentrata अब मैंने यहां पे एक जगे silentrata लिखा है फिर bracket के अंदर मैंने यहां पे nideria लिखा है वो क्यों लिखा है कि सबसे पहले आपका एक अगला फाइलम ता न जो यह वाला टीनो फोरा और आपका नाइडेरिया यह पहले एक ही फाइलम में रखे जाते थे जो जिसका नाम था silentrata परन्तु बाद में कुछ हमको ऐसा पता चलता है कि एक ऐसी characteristic है कि अपने आप ही जैसे आपका जुगनु चमकता है ना वो वाली characteristic कुछ और गया रिजंस में थी तो वो हमने टीनो फोरा में रख दी और जिन के अंदर वो characteristic नहीं थी उनको हमने रख दिया कि इसके अंदर नाइडेरिया के अंदर यानि कि अपने रख दिया रख दिया यह चीज जात रखेंगे कि कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो पहले पढ़ चुके होंगे उनको लगा कि मैं सिलन्ट रेटा तो एक ही होता है लेक्टीनो फेरा भी वही है नाइडेरिया भी वही है तो आपका अलग अलग क्यों कर रहे है अभी यह अलग हो चुके है रिसेंट तो मैं निकूंगी काफी टाइम हो चुके है इनको पर न तो पहले पहले हम पढ़ते थे एक में अब यह अलग अगर इनके में बात करो तो आपको यहां पर यह भी एक्वेटिक होते हैं, सारे के सारे, कैसे होते हैं, यह भी सारे के सारे, आपके एक्वेटिक होते हैं, यानि कि जलिये होते हैं, एक्वेटिक का मतलब क्या होता है, आपका, जलिये यह होते हैं, ठीक है भी, पानी में मिलेंगे, पानी आपका लेंगे यहाँ पर बटर लवनी जाएगी नाइटव इसे तो आपको P नाइक टवल स्फयोड एक कि रहए गई फ़ीक आपिशे रहते हैं इसमें क्या स्थिक्यूय प्रेजंट ग्रिछ दो elements अस Windows 5 छोटे चोटे से कांचे से होते हैं। पोरी फेरा में रह गई थी यह यहां पर लिखेलो आप क्या पढ़ा रहे हैं भाई ध्यान से सुनोगे समझोगे तो तो आपकी बात बन जाएगी नहीं तो आपकी बात क्यासे बनेगी एक कॉमन से एक्जामपल से बिलोंग करता है नाइडेरिया से बिलोंग करता है ठीक है उसके बाद आपका जो नेक्स पॉइंट आता है वो क्या आएगा हमने अभी बात की थी कि सेलुलर ओर्गनाइजेशन उधर होती है पोरी फेरा में अगर मैं यहां पर बात करूं तो यह आपके एक वैटी के मैंने लिखवा दिया ठीक है इनकी कैसे और्गनाइजेशन होगी यह टीशू लेवल और्गनाइजेशन होती है क्या होती है तीशू लेवल और्गनाइजेशन होती है यानि कि जो विवस्थित होती है यहां पे चीजे वो आपकी कोशिका वाली नहीं यहां पर उत्तक होता है उत्तक यह ववस्था होती है कैसी ववस्था होती है काई की उत्तक यह ववस्था होती है यह चीज़ याद रखेंगे गुद आफ्टेनून अभिशेक गुद आफ्टेनून इसके बाद आपका यह आता है कि जो बॉड़ी कैविटी होती है वो तीरिया या फिर बात करो सिल इंट रेटा इनके पास ऐक कुछ कोशिकाएं होती है special special काणटानल मझ को दंश कोशिकाएं कहते हैं क्या कहते हैं decon और यह कोशिका बहुत ज़रूरी हो जाती कोशिक का ठीक है इन दंश कोशिकाँ को हम इंगलिश के अंदर क्या कहते इनको हम कहते हैं Nidoblast, अब ये क्या होती है ये जान लो, आपको लग रहा होगा Hydra, क्यूट-क्यूट सा, वहाँ पे कोई अटाक ही नहीं करेगा, पर अगर मान लो Hydra के पास कोई आ जाता है, यहाँ पे, ठीक है? मान लो Hydra के ओपर किसी ने अटाक कर दिया, तो इसके इधर, उनमा कोशीकाए होती है। वह hydra क्या करेगा उस चीज को जैसे ऐगा उसको पकड़ लेगा और उसको जो कांट सेबीर्ट मेरशाब लिएगा तकि फिर फिर दैर जार में देगा पिर वो मर जाएगा यानि कि defense के लिए किस चीज के लिए defense के लिए वो इस्तमाल करता है दन्सकोशिकाओं का ठीक है ये लिख लेंगे important है defense के लिए रक्षा के लिए रक्षा के लिए iस्तमाल की जाती है ठीक है नाइडॉबलासट बिलकुल अंकिता बिलकुल यह आपकी पूछी जाती है दन्सकोशी का है चलो एक homework दे दिया जाता है आपको homework बहुत important है अगर आपको लग रहा है कि important नहीं है तो बहुत important है आपसे मैं एक simple सी चीज पूछ रही हूँ बहुत simple सी कि मुझे वे सिंपल सी चीज़ यह बता तो, जो हाइड्रा होती ना हाइड्रा। Blaze क्या है क्या है वोट है यह आप लोगों के लिए क्या है homework है और आप मुझे एक बताने वाले हैं कमेंट बोक्स में जब यह वीडियो खतम हो जाएगी तो उसके बाद आप कमेंट बोक्स में मुझे बताएंगे कि आपका कौन सा poison हाईड़ा के द्वारा श्रावित किया जाता है क्या है वह इम्पोर्टेंट है तु आगर बात करो यहां पर इसके में reproduction की तो प्रजिन है और अ-sexual भी होता है यानि कि लैंगिक भी होग और अलैंगिक भी होगा सेक्शुल की अगर मैं बात करूँ तो सेक्शुल के अंदर आपका सिर्फ एक ही यहां पर जिसे कि हाइडरा की बात कर लो तो हाइडरा में आपकी बडिंग आ जाती है जिसको हम हिंदी में कहते हैं मुकूलन विधी हम उसको कह देती हैं वो चीज आपकी यहां पर आ जाएग कि बात हो रेस्पिरेशन की या फिर आपके एक्सक्रीशन की एक्स रेस्पिरेशन हो या एक्सक्रीशन हो इसको मैं लिखवा दूंगी अभी हिंदी में डॉंट वरी यह दोनों की दोनों चीज़े आपकी कैसे होती हैं बॉडी सर्फेस से होती हैं किसे होएगी बॉडी सर आर्फेस से होता है हिंदी में लिख देती हूं स्वष्न और उत्सरजन ते दोनों ही चीजें एकाई की सतह से ठीक है यहीं से प्रश्ण आएगा आपका जो जहां तक मैंने प्रश्ण आया है वो यहीं पे रह जाता है या तो यहां पे ब्रह जाएगा वो यह पूछ लेगा हाइडरा का पॉईजिन इसलिए मैंने आपको आपको एज़ोंवक दिया है चीक है आसेक्शुल में बडिंग देगा दन्सकोशिकाओं के बारे में पूछ लेगा इसके अलावा यहां पर नाइडेरिया के बारे में पूछने के लिए कुछ भी इतना खास नहीं है गूल्प पुछता है इतना बेसिक कोई भी नहीं पूछताüz नहीं है ठीक है आप बात कर लेते हैं इसी के थोड़े बहुत आपको important लग सकते हैं जैसे कि सबसाब पहला example आपका आज आता है hydra का किसका आज आता है आपका hydra का सबसे पहले example आज आता है हम सबको पता है अब यविवे ने इसके बारे में एक खास शीज बताई है कि भईया आपका hydra जो है आस एक्षिल में बड़िंग करता है परन तो कई बार पूछा जाता है कि यह discover की इसने किया तो यह discover हाइडरा को डिसकवर करने वाले थे ल्यूविन होक क्यों थे ल्यूविन होक थे भर यह जीक है लिख लेना Hindi English समारी नाम तो नाम रहता है हिंदी में लिखे है इंग्लिश में चीक है ऑक्के नाकेश जीक है उसके बाद आपका यहां पर दूसरा एक आता है example जिसका नाम है फाई सेलिया, क्या कहा जाता है, पाई सेलिया के अगर मैं बात करूं, पाई सेलिया, इसके लिए एक नाम दिया जाता है, इसके लिए एक नाम दिया जाता है, अगर आपको ध्यान हो, पोर्टगीज मैन ओफ वोर, क्या कहा जाता है, इसको पोर्टगीज मैन ओफ वोर कहा जा कि भी Portuguese Man of War किसको बोला जाता है तो आप उहाँ पर सोचते को किसी का नाम होगा History का प्रश्न होगा प्रेटा का प्रश्न होगा वह फाइसेलिया को बोला जाता है किसको बोला जाता है अब तो चेंट अच्छा ओके मोनिका वेरी गुड गोतम वेरी गुड ठीक है साथ में इसका और भी हो जाते है जैसे कि आपका तीसरे एक्जामपल लिख सकते हैं आप तीसरे एक्जामपल हो जाएगा ओबेलिया का यह जिस एक वैसे नॉर्मल लिखा रही हूँ इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कुछ जादा ही पढ़ना है ओबेलिया एक नॉर्मल से एक्जामपल है आएगा तो ठीक है नहीं आएगा तो ठीक है अच्छा आपस में बात कर रहे हो तुम तो चीक है उसके बाद औरेलिया आजाता है औरेलिया औरेलिया के बाद एक चोटी सी चीज जो आपकी आजाएगी कौन सी कोरल रीफ पाँच में नंबर पे कोरल यह एक्जामपल है यहाँ पे यह इंपॉर्टेंट है यह इंपॉर्टेंट है इनको याद कर लेना ठीक है उसके बाद next फाइलम आता है आपका टीनो फेरा देखो अगर characteristics के अगर में बात करूँ तो आपकी जितनी भी characteristics होती है सारी की सारी mostly यह resemble करती है यह मिलती है किसके साथ यह मिलती है आपकी पीछे वाले kingdom के साथ जो है नाइडेरिया परन्तु एक चीज नहीं मिलती एक्सेप्शन होती है यहां पर किस चीज के एक्सेप्शन होती है एक चीज की एक्सेप्शन है जो इसको अलग कर देती है दूसरे से वह एक्सेप्शन यह होती है कि आपके क्या होती है द्वीस्पीती होती है यानि कि जीवस्पीती जिसको हम यहां पर होता है एक्सेट्शन किस चीज में है बायो लुमिनिसेंस यानि कि चमकती रहती आपको दिख रहे है लाल सा यह ऐसा रहता कभी लाल कभी ट्रांस्पेरेंट आपको ब्लुइश लाइट दिख दी होगी है यह आपकी बायो लुमिनेंस जो है तीनो फोरा के अंदर जाता है किसके अंदर पाया जाता है तीनो फोरा के अंदर पाया जाता है आजे कुमावत आप बहुत दिनों के बाद दिखाए दिये हैं आजे मैं तो वहीं के वहीं हूँ मैं तो कहीं नहीं गई मैं तो कहीं भी नहीं गई है ठीके यहां पर आपको जादा कुछ भी याद याद करने आपको इतना ही याद करने सेम करेक्टरिस्टिक नाइडेरिया के साथ है पर यहां पर एक चीज अलग हो जाएगी लुमिनेंस वाली यहां पर एक सामपल पर आप लिख सकते हैं जैलिफिश इसके अलावा हम इसमें जाधा नहीं करेंगे क्योंकि जो इंपॉर्ट प्लैटी हेलमिंथस का, फ्लैटी हेलमिंथस होते क्या, देखो यहाँ पे आपको नाम दिख रहे होगे प्लैटी हेलमिंथस, यहाँ पर दो चीजी है, एक तो है आपका प्लैटी, प्लैटी का मतलब होता है, कोई भी चीज आपकी कैसी है, फ्लैट है, कैसी है, फ्लैट, चप चप्टे होते हैं जैसे की आपको यहां प chromा प्रिजधे guidance कीडे इननको हम कंट को प्लेटि हल्मींत्रस की अगर होगा आ टो 11 की अंदर प्रेज़न होगा नहीं ठीकर शीओं तो इनकी अंदर प्रेज़न होगा नहीं तो इसके करेक्ट्राइस्टिक देख लेते हैं characteristic क्या क्या होता है यहां पर चीज लिख ले ना भी जो जो इसमें आए सबसे पहली characteristic आप क्या लिखते है प्लैटी हल्मिन्थस में कि प्लैटी हल्मिन्थस को प्लैटी ओके, फ्लैटी हेलमिंथस ही है, ठीके, फ्लैटी हेलमिंथस जो है, एक नाम से जाना जाता है, वो नाम है फ्लैट वोम, किसे फ्लैट वोम के नाम से जाना जाता है, यानि कि चप्टे कीडो के नाम से इसको जानते हैं, ठीके, किसके नाम से जानते हैं, चप्टे कीडो के ना गुहा नहीं होता है, गुहा नहीं होती है, ठीक है, याद रखना important चीज, फ्लैट, बिल्कुल, बिल्कुल फ्लैट होता है, बिल्कुल, ठीक है, और यहाँ पर कई बार पूछ लिया जाता है, फ्लैट वोम कैसे, जैसे कि ribbon-like structure होती है, ribbon, ठीक है, यहाँ बात कर लो, कोई भी पतली से फ्लैट चीज है, तो उसका भी वहाँ पर नाम आज आता है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर खास चीज क्या है, खास चीज यह है, कि इनके पास एक special cell है, जिसको हम कहते हैं, फ्लैम सेल जिसको कहते हैं, जुआला कोशी का जिसको हम कहते हैं, अब यह important important चीज़े, यह कोशी काई है, यही आपकी आती है पेपर में, आपको पता होगा, कि जो खास चीज, अलग सी चीज होती है, वही चीज पूछी जाती है, अब फ्लैम सेल का काम क्या होता है, फ्लैम सेल होती है, एक्सक्रीशन के लिए, किसके लिए, एक्सक्रीशन के लिए होती है, यानि कि उत्सरजन के लिए होती है, क्या चीज उत्सरजित होनी है, ठीके, क्या चीज आपकी उत्सर अउके, now it's fine, now it's fine, ठीक है, और इन्ही को इन्ही फ्लेम सेल को solinocyte भी कहा जाता है, याद रखला, solinocyte, इसी का नाम होता है, इसके लिए यहाँ पे आपको जादा प्रश्न देखने को नहीं मिलेंगे, जादा कोश्चन्स देखने को नहीं मिलेंगे, एक चीज यहाँ पे आएगी आपकी, ठीक है, एक चीज यहाँ पे आएगी, जैसे की बात करूँ किस चीज की, कि ये भी हर्मा प्रोडाइट होते हैं, ये भी कैसे होते हैं, हर्मा प्रोडाइट होते हैं, और आपको मैं समझा चुकी हूँ कि हर्मा प्रोडाइट क्या होते हैं, जिसको हम कहते से लोग कर लिने हैं उबẹग लिंग यानि की दोनों ही लिंग इसी के अंदर पाए जाते हैं पीके मस्त इंपल पीर आपके examples जो हैं, इसके अंदर ये कौन से phylum में रखे जाते हैं, है ना, या फिर पूछ लिया जाता है, इसके अंदर flame cell होती है, ये किस चीज से belong करता है, या flame cell का क्या काम है, flat worm, flat helminthus को और किस दूसरे नाम से जाना जाता है, तो आप महा कोगे, flat worm के नाम से जाना जाता है ठीके, तो आपको इस से जादे तो यहाँ पे नहीं पढ़ना है, क्योंकि अगर basically आप देखो, तो यहाँ पे आप बहुत जादा पढ़ रहे हो, अपने हिसाब से, ठीके, आपको 11, 12 वाला नहीं खीचना है, आपको 10 तक ही limiting रखना है, ठीके, उसी वही तक मैं आपको परसीटिक होते हैं, कैसा होते हैं हमेशा, परसीटिक होते हैं, यानि कि परपोशी होते हैं, परपोशी के साथ इनके अंदर होते हैं, आपके हुकर और सक्कर प्रेजेंट, क्या प्रेजेंट होते हैं, हुकर और सक्कर प्रेजेंट होते हैं, ठीके, अब हम अराम से अपने examples पे जा सकते हैं Platy Helminthus का सबसे पहले example जो आता है वो किस चीज़ का आता है Dugasia का किसका Dugasia पहले नमबर पे दूसरे नमबर पे Fasicola दूसरे नमबर पे क्या आजाता है Fasicola आजाता है फिर तीसरे नमबर पे आपका जो आता है Tynia आजाता है क्या आजाएगा Tynia पिर आपका Planaria अब खास चीज़ क्या है वो भी बता देती कई बारा Fasicola को Lever Fluke के नाम से भी जानती है किस नाम से जानते है Fasicola को Lever Fluke के नाम से भी जानते है तो आप वो भी कर लेंगे लिख लेंगे यहां पर ठीक है आपका जो Fasicola होता है इसको हम दूसरा नाम देते है Lever Fluke कई बार नाम पूछ लिया जाते है Lever Fluke किसका नाम है important है याद कर लो ठीक है Tynia को हम क्या कह देते है Tapeworm कहते है Tynia को हम क्या कहते है दूसरा नाम Tapeworm कहा देते है इनके बारे में खास चीज यह है यह सारे कि सारे प्लाटी हेलमिन्तोस कभी भी किसी इनसान को effect नहीं करते है ठीक है एक इनसान को कभी भी इनफेक्ट नहीं करते है यह animals को infect करते है इनके बारे में important चीज क्या है कि यह किसको इंफेक्ट करेंगे आपके जानवरों को इंफेक्ट करते हैं किसको इंफेक्ट करेंगे जानवरों को एनिमल्स को कभी भी इंसानों को नहीं करेंगे ठीक है जानवरों को बिमार करते हैं इंसानों को नहीं करते हैं इंपोर्टन चीज है ठीक है इसके आगे आप इसपि जो रिजर्श्ट धौ प्रेंबल करफ इस चाहते है नहीं करेगी आपकी प्रइटी हेल्मींTheroske के साथ त्क शुज नहीं करेगी जैसे की बात करूमें यहां पे यह स receivers एًसख का मतलब होता है R Kind क्या होता है एस का मतलब राउंड और हैलमिंथस का मतलब होता है कीडा यानि की इंसेक्ट यानि ऐसे कीडे जिनको हम क्या कह देते हैं राउंड वोम के नाम से भी जानते हैं वहां पे हम फ्लैट वोम के नाम से जानते हैं यहां पे हम राउंड वोम के नाम से जानेंगे तो और पर उनका दूसरा नाम किया आजाएगा? राउंड वह मिस दूसरा नाम आजाएगा गोल क्रमी जिसको हम कहते हैं क्या कहते है? गोल क्रमी वहाँ पर हम गोल चप्टे क्रमी बोल देते हैं तो गोल क्रमी जो आपके Arch.Helwin Tuss हो यहां पर जो most लिए characteristics होती है, same मिलती है, परन्तु वो आपके चपते थे, यहां पर गोल गोल होंगे. यहां पर कैसे होंगे? और यह इसानों को effect करते हैं. सबसे कमाल की बात ये है, कि आपके इनसानों को effect करते हैं. तो यहां पर बात कर सकती हूँ, मैं कि सबसे पहला जो character streak आएगा ये आएगा कि जो body है वो आपकी कैसी होगी cylindrical होगी cylindrical काय होगी यहां पे यानि की आपकी बात कर दो कैसी cylindrical क्या हो जाएगा goal काय प्रंट तो segmented नहीं होती याद रखना इसमें कोई seggment नहीं होति, कोई हिस्से नहीं विभाजित होती है यहां पर किसी भी प्रकार से ठीक है, यहां पर Isकेर हेलमिन्थस के उपर cuticle होती है, क्या होती है cuticle present होती है cuticle के लिए में बात करूık तो क्याई cuticle क्या चीज होती है cuticle होती है, wax like structure क्या होता है? वेक्स-like substance होता है यानि कि चिप-चिपाहट चिप-चिपाहट भरा एक पदार्थ होता है जो कि SK-Helminthus के चारों तरफ होता है ठीक है? इसके अलावा आपका जो next characteristic आता है वो next characteristic क्या हो जाएगा भई तीसरे नंबर पे कि भई इसकी body जो है पहला इसा phylum है पहला phylum जिसके अंदर क्या चीज है? जिसके अंदर जो digestion है वो पूर्ण तरीके से होता है जिसके अंदर digestion जो है कैसे होता है? पूर्ण तरीके से होता है यानि कि माउथ से लेके मुह से लेके एनस तक होता है गुदा तक होता है सबसे पहला digestive system जिसके नदर complete तरीके से है मुक्षे शुरू कि और NS तक गया तो वो आपका होता है कौन से वाला SK Helminthus हो जाता है तो यह चीज भी आप यहाँ पे note कर लेंगे बहुत important है इसको यहाँ पे मैं दिख दी देती हूँ कि star लगा देती हूँ इसको लिख लेंगे हां जी इसके बारे में एक चीज आप लिख लेंगे कि excretion कैसे भी हो सकता है gland cell से भी हो सकता और intracellular भी हो सकता है यहाँ पे gland cell नाम की चीज होती है क्या होती है यहाँ पे gland cell नाम की चीज होती है जो कि excretion में मदद करती है यानि कि उत्सरजन में मदद करती है यह चीज याद रखना है यहाँ पे ठीक है इसके लावा और क्या याद रखना है आपको भई और यह याद रखना है कि इसके अंदर asexual reproduction नहीं होता है asexual reproduction नहीं होता है Absent होता है तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी A Sexual Reproduction Absent परन्तु आपको होगे मैं यहाँ पर हमने एक शब्द सुना था खर आपने तो शब्द सुना यह नहीं मैंने एक्जामपल दे यह नहीं Plain Area Plain Area के अंदर आपकी Fragmentation होती है तो कई बच्चे ऐसे सोचते कि Plain Area जो है SK Helminthus का होता है परन्तु SK Helminthus का नहीं होता Actual में वो आपका Platty Helminthus में count होता है ठीक है उसका एक्जामपल है तो यहाँ पर यह point आप याद रखेंगे तो बहुत ध्यान में रहेंगे याद रखना यह point important है यहाँ पर आपका यहाँ पर Asexual Reproduction नहीं होता है Absent होता है Gland Cell होते है Utsurgeon के लिए Important चीज़ है याद करना ठीक है भाई आप 10th level पर 25 दिन में नहीं पढ़ सकते हैं अगर 10th level पर आप एक चेप्टर को 25 दिन में पढ़ेंगे तो प्यारे बचो आपका syllabus नहीं छे साल तक नहीं होगा ठीक है ठीक है इसके अलावा क्योंकि मैंने अभी अभी कहा Asexual Reproduction जो है भाई यहाँ पर नहीं होता है और इसके अलावा एक चीज़ मार आपको बता देते हूं यहाँ पर Sexual होगा न तो हमने पहले क्या पढ़ा था Flaty Helminthus में कि हर्माफ्रोडाइट था एक के अंदर male दूसरे के अंदर female दोनों एक ही में थे पर यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा था यहाँ पर male अलग था और female अलग थी तो मैं यहाँ पर कह सकती हूं कि जब Sexual Reproduction होगा जो Sexies होती है जो Gender होती है वो क्या होती है Different होती है अलग अलग होती है यानि कि यहाँ पर male अलग होता है और female अलग होती है यह चीज आप क्या कर लेंगे ध्यान मेर रख लेंगे क्योंकि यह है आपकी Important यह क्या है आपकी Important है चीक है यानि कि यहाँ पे नर और मादा होते हैं नर और मादा अलग-अलग होते हैं ठीक है? आलैंगिक प्रजनन नहीं होता है याद रखना इस चीज को ठीक है? याद रखना भर इस चीज को एक्जाम्पल के लिए यहाँ पे नाम already given है मुझे बताने की आउशकता ही नहीं है आपका Encyclostromata, Voucheria, Ascaris, Rebaudits ठीके, Rebaudits यह आपका अल्रेडी यहाँ पर एक्जामपल गीवन है तो मुझे एक्जामपल देने की भी यहाँ पर आपको आउशकता नहीं है ठीके, जो आपको पॉइंट्स बता रहे हैं वो याद कर लेना बहुत रहेगा उसके बाद आपका आता है Annalida जिसके बारे में आपके Mostly प्रशन पूछे जाते हैं क्या पूछे जाते हैं? Mostly questions पूछे जाते हैं अगर आप ENALEDA की बात करो तो यहाँ पे शब्द देखती हो Annalida Annalida का मतलब क्या होतार है? Annalida का मतलब होता है कि Annular like strucure जिसके अंदर हो क्या हो? Annular structure जिसके अंदर हो यानि कि Annular होता है ring, यानि कि छला कैसा? छला नुमा, गोल-गोल छले जिसके अंदर हो जैसे कि अगर आप यहां पे देखो, इनको देखो, अच्छे जूम नहीं हो रहा, ओके, अगर आप यहां पे देखो, तो आपका जो आर्थवोम होता है, क्या होता है, आर्थवोम होता है, जो वो छोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चले उसके अंदर चुलर और उनी छबलो के नाम से आपका फाइलम का नाम आता है एन लीड उनी छलो के नाम से क्या आता है आपका फाइलम आता है जो है एनलीडा यानि कि रिंग-like structure उसके प्रेज़न होती है सबसे पहला प्वाइंट तो यह हो जाते है बहुत कॉमन से एक्जाम्पल सीने देखे होंगे नहीं देखे हों तो भी बरसात का मौसम आने वाला है बरसात के मौसम में खूब निकलते हैं देख लेना बाहर जाके ठीक है हां हो सब्सक्राइब किता आपको यह लग रहा हो क्योंकि एम्स का हम कोई PMT नहीं कर रहे हैं यहां पर पहले PMT होते था नीट ह सब्सक्राइब का पॉर्शन है और जैनरल साइंस में आप तक पढ़ते हों अगर आप नॉर्मल 11-12 का भी अकैडेमिक पढ़ोगे तो भी आप इससे साधा नहीं पढ़ते हो हां ठीक है आगे चलते हैं अगर मैं यहां पर बात करूं आपके तो एक चीज यहां पर आजाती हम नाम दे देते हैं ठीक है क्या देदेंगे मेटामोर्फिजम नी मेटामैरिजम देंगे शयाद से मेटामैरिजम हो जाएगा मैं भी खेर हूँ मॉर्फिजम में तो कती काई पलट हो जाएगी मेटामैरिजम मेटामैरिजम कर लो इसको खंड इसको हम कहते हैं क्या कहते है खंड एक छल्ले को हम एक नाम देते हैं मैटामेरिजम यहां पर आपको छल्ला दिख रहा है चोटा सा यह ऐसे ऐसे होगा तो एक छल्ले को हम कहते हैं मैटामेरिजम यानि की खंड यह इंपॉर्टेंट है याद कर लेना यहां पर लिख लेते हैं चलो कि एनुलर लाइक होते है एनियलर या फिर रिं लाइक होते हैं जिसको हम कहते है चल्ला नुम्ह होते हैं भॉड़ी ठिक दूसरी चीज क्या दूसरी चीज यह कि इनके अंदर एक खास चीज होती है जिसको हम कहते है न अ छहां या जहां से प्रश्ण पूछा जाता है नेफरीडिया कहां पे आती है नेफरीडिया आती है excretory system में कौन से में आती है excretory cell होती है जो कि आपके सिर्फ और सिर्फ एनलीडा के अंदर ही present होती है ठीक है वही तो मैंने कहा दिया काया पलठी हो जाएगा तो मैंने इसको correct कर दिया metameryism कर दिया है टोंट वरी ठीक है इसके अलावा आपके यहां पे और चीज़े आजाएंगे कि यहां पे होते हैं आपके पास परपोजिया क्या होते हैं यहां पे आपके पास हर रिंग के पास है मैं पे पेखे भी लिखा है यह फास्यत होती है और इस भार जादातर प्रशने न यहीं से उठकिया चल्ड को क्या कहते है ठीके आपके यह थे खास जी दाप ए पर इसके66 कहनए कास चीज क्या कि यह होते हैं हर्मा फ्रोडाइट यह कैसे होते हैं हर्मा फ्रोडाइट होते हैं यानि कि मेल फीमेल इसी के अंदर आएगा परन्तु हर्मा फ्रोडाइट होने के बाद भी एक चीज यहां पर होते कि जो रीप्रोड़क्शन होता है वो सेक्शुल होगा कैसा ह परन्तु कभी भी एक और्गानिजम के अंदर यहां पे रिप्रड़क्शन नहीं होता है यह याद रखना कभी भी एक अर्थवों अपने आप में ही सेक्शुल रिप्रड़क्शन नहीं करता है उसको दूसरे की आवशकता पड़ेगी ही पड़ेगी कैसे अब आपको गए मैम ऐसे कैसे देखो यहां पे खंड होते हैं मालो यहां पे आपकी फीमेल का पार्ट है ठीके यहां पे किसका पार्ट है यहां पे फीमेल का पार्ट है ठीके और मानलो यहाँ पे male का part है कभी भी ऐसा नहीं होगा कि इधर से बता देते हूं एंसे तो फिर दिखकत हो जाएगे आपको मानलो यहाँ आपका यहाँ पे आपका क्या है male part है यहां पे आपका फीमेल पार्ट है जिस्ट लेट करने की बात कर रही हूं मैं अब लोजिकली यहां से मैंने बोला कि कभी भी एक अर्थ वो एक एनलीडा अपने अप में सेक्शुल रिप्रड़क्शन नहीं करेगा फिर पॉसिबल कैसे फिर पॉसिबल ऐसे है अब दूसरे वाला जो आएगा ना वो इसके साथ करेगा 69 यानि कि यहां पे इसके साथ उल्टा हो जाएगा यानि कि अब यह ऐसे है ना तो दूसरे वाले का मुख इस तरफ हो जाएगा जब दूसरे वाले का मुख इस तरफ होएगा मालो अमने दूसरे वाले का मुख हो गया इधर । ठीक है कि अब इसके अंदर जो मेल है नहीं यहां पर जाएगा और फीमेल तेल यहां जाएगी, क्यूंकि यहां पर उसका मुख है, माउथ, यहां टेल, और दूसरे वाले के उपर चिपका हुआ है, उल्टे तरीके से, क्यूंकि यहां पर उसका माउथ है, और यहां पर उसकी टेल, समझ रहे हो? बूले के सहारे मैम, थैंक यू सो मच, पर, मोनोशियस और बाइसेक्शल, ओके, I'll clear out, don't worry, दोनों में बता दूंगे, कोई दीकेत वाली बात निए, अब यहां पर ध्यान दो, यह समझ में आया, कि एक ऐसे जाएगा, तो दूसरे वाला उल्टा होके ना, ऐसे आ जाएगा, एक ऐसे है, तो दूसरा उल्टा होएगा, और ऐसे आ जाएगा, यहां पर इसका मेल है, यहां पर यह मेल, यह दोनों मेल है, यहां पर यह फीमेल, यह फीमेल, यह मेल हो गया, यहां पर इसकी फीमेल होगी, यहां पर इसकी फीमेल होगी, दोनों को पैच अप हो गया, होग हमें तो पता ही नहीं है, ऐसा होता है, तो ऐसा ही होता है, इस चीज को याद रखना है, ठीक है, चलो, यह समझ में आएगा, हर्माफ्रोडाइट वाला, केचुआ, हाँ, केचुआ, और अंकिता, आप कन्फ्यूज हो रहे हैं, कि आप जो कहने, मोनोशियस और डाइशियस में कियाद रखना, मोनोशियस कोन से होते हैं, मोनोशियस, मोनोशियस में M देखो, M का मतलब होता है, मारेज, M से मारेज, मारेज में दो लोग एक साथ रहते हैं, मारेज में दो लोग एक साथ रहते हैं, तो मोनोशियस का मतलब है, कि कोई भी चीज है, आपकी बाइसेक्शु है क्योंकि marriage हुई है दोनों एक साथ रहते हैं याद करने का तरीका बता रहे हो दूसरा है daecious daecious के अंदर दोनों का हो गया है divorce क्या हो गया है दोनों का divorce अब divorce के अंदर आपकी चीज़े जो है अलग-अलग होती है daecious यानि कि six दो-दो है यानि कि यहाँ पर यानिजम यूनिसेक्शुल हो जाएगा यानि कि एक सेक्स वाला अलग होगा दूसरे सेक्स वाला अलग होगा ये डिफ्रेंस से याद कर लेना important trick है डी से डाइवोर्स डाइवोर्स में अलग-अलग रहते हैं यानि कि यूनिसेक्ष्वल होएंगे एक male other female monoecious यानि कि marriage में है दो लोग एक घर में रहेंगे यानि कि bisexual होगे दोनों एक घर में रहेंगे ठीक है I hope आपको ये समझ में आया होगा I hope आपको ये समझ में आया होगा ठीक है अब यहाँ पर इसके example लिख लो इसके example लिख लेते हैं इसके बाद आपको कौन सा जाएगा नेरिस के बाद परेंटीमा इसको आप कहते हैं अर्थ वोम ठीक है कई बार अर्थ वोम का अच्छा यही तुम कह रहे हो मैंने फिर मैसेज निट पड़े भी याद रखना अर्थ वोम का साइंटफिक नाम होता है कई बार पूझा जाता है कि फैरेटीमा शब्दा जाएगा आप महाँ पर कन्शूस होगे कि फैरेटीमा क्या है फैरेटीमा आपका आर्थ वोम है ठीक है इसको हम फैरेटीमा पोस्थूमा भी कह देते हैं पोस्थूमा ठीक है चलो अभी अभी तो मैंने बताया आपको अभी अभी तो बताया मैंने चलो आगे चलो अगला जो फाइलम आपका आता है वो आता है अर्थ्रोपोड का किसका आता है अर्थ्रोपोड का और ये आपका जो फाइलम है सबसे बड़ा फाइलम है बिगेस्ट फाइलम है ठीके कैसा है यानि कि सबसे बड़ा जो आपका phylum होता है वो अर्थ्रोपॉड वाला ही होता है इसके अंदर जितने भी आते हैंkachर्टक्वी सभी insect आते हैं यानि कि कीडे आते हैं यहांपर कीट कहेंगे, not कीडे कीट कहेंगे सभी कीड आर्थ्रोपोर्ट में आते हैं ठीके केचुमा का विग्यानिक नाम अभी अभी तो बताए मैंने केचुमे का नाम फैरेटीमा पोस्थुमा ठीके और इनके अंदर खास चीज एक चीज होती जो मैंने आपको बताई थी पंजाई हमने की थी तब मैंने बताई थी कि इनका जो एक्जोस्केल्टन होता है जो इनका बाहिये कंकाल होता है वो बाहिये कंकाल की शीर से मिलके बना हुआ होता है बाहिये कंकाल इसका बना हुआ होता है काइटिन से यानि इसको आप कहते हैं चिट्टी में लिखते हूं ह कि होता है क्योंकि के अनदर आपकी फोरिंट के मौलीक्यूलस भी प्रेजेंट होते व सल्दा से आहें। और यह ऐसा फाइलम है जहां पर body cavity है body cavity जो body की गुहा होगी वो आपकी filled होती है blood filled होती है कैसी होती है खून से भरी हुई होती है blood filled होती है याद रखना इस चीज़ को important है क्या है important है बहुत ज़रूरी है कई बार पूछा जाता है आप लोगों से लगों कहां से करते हैं तो आप सुष्ण कहां से करेंगे कई बार प्रशन पूछा गया है तो आप उसका फटाँक से आंसर कर देंगे track के आंसर कर देंगे ओनों उसका आंसर कर से नहीं कम प्रहाइन है seven ter immunity of total organism बिल्कुल सही कह taIm वैसे तो बात ऐसी है कि यहां पे गिल्ज भी होते हैं प्रेज़ेंट रेस्परेशन के लिए क्या प्रेज़ेंट होते हैं यहां पे बुक लंग्स होते हैं प्रण तु जो आपका लिए प्रण पूछा जाता है तो आप इसको याद रखेंगे उसके अलावा यहां पर और जो चीज आ जो आपको वस्कुलर सिस्ट्रम होता है फिर ब्लड फ्लोइंग सिस्ट्रम होता है वो ओपन होता है कैसा होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्ट्रम होता है अब आपको ओगे माम ओपन कौन सा होता है देखो स्टर्कुलेशन तो आपका हर कहीं होता है खुला प्रिसंचरन तंत्र यानि यहां पे कोई भी आपके पास vessels नहीं होंगी नसे नहीं होंगी धमनिया नहीं होंगी यह नहीं होती है human की बात करो तो आपके पास दो प्रकार की vessels आती है एक artery होती एक vein होती परन्तु यहां पे ऐसा कुछ नहीं होता एक body cavity के ब्लड आएगा फिर organs तक फिर दोबारा cavity और organs तक एसा चलता है यहां बहुता है यहां तो आपके जाएंगे मैलफिंजी कोशी काय पाई जाती है बिलकुल पाई जाती है यहां पे जो excretory organs उता है उनका नाम दिया जाता है क्या दिया जाता है जिसको हम दो चीज़ों जानते हैं या तो हम उसको कहते हैं ग्रीन ग्लैंड या तो हम उसको कहते हैं ग्रीन ग्लैंड या फिर हम कहते हैं उसको मैलफिंजी टैब्यूल क्या कहते हैं इसको मैलफिंजी मेलफीजी ट्यूब्यूल हम उसको कहेंगे और यह ट्यूब्यूल किस काम आती है यह काम आती है एक्सक्रीशन के काम आती है किसके काम एक्सक्रीशन के काम आएगी उत्स सर्जन के काम आएगी करी बार पेपर में पूछा जाते हैं ग्रीन ग्लैंड करके आप महां पे ग्रीन грн gland में भी क्या बताते हैं आรथि रोपोड़ बताती है परन तो państwo green gland के जैसा ही एक शब्द और है जिसको हम कहते हैं क्या कहाते आ प्री रिणिक ब्यूपी होती है यह यह वो toy ग्लेन जो आपका हुटा वाले फायलम में एक चीज है भूत इमपोर्टेंट है ठीक है है अभी यहां पे चीज आ जाती है शुरू कि अंडे देना शुरू करदेते हैं यह सारे के सारे और्गैनिजम कैसे होते हैं अवी यह ल Daar रहें फॉन לי जहांstar व Quindi आंड़ देना शुरू कर देते हैंड़ दो लिथे इनको अवी पॉरल्स ओविपॉर्स यानिकी अंड़ंदे देते हैं यह अंड़ देने वाले जीव है कैसे हैं अनड़े यहां पर sexual reproduction होगा, यहां पर male भी होगी और यहां पर female भी होगी, यानि नर्मादा दोनों चीज़े आपकी होगी, याद रखेगा इस चीज़ को important है, ठीक है, under हो जाएगा, ओके, बाद में print gland, exactly, exactly, example के लिए आप धेर सारे ही, यहां पर लिख सकते हैं, कितने ही लिख लीज मकही, मचर की, है ना, मकही, मचर की बात कर लो, सारे के सारे तो इसी में आते है, अर्थरोपोट्स में, कोकरोच की बात कर लो, वो भी आपका किस में आएगा, अर्थरोपोट्स गे अंदर ही आएगा, जितने चाहो उतने जो है यहां पर कर सकते हैं, examples को याद, ठीके, और अंडर रायूज बिल्कुल सिल्क वोम भी सी के अंदर आ जाता है बटरफलाई भी सी के अंदर आ जाता है ठीके अब आता है आपका next फाइलम जिसको हम कहते हैं mollusk mollusk जो है आपका second biggest है दूसरे नंबर पे आता है biggest होने में ठीके अब इसके अंदर क्या चीज आती है mollusk अगर शब्द को देखें तो mollusk मतलब का होता है कि आपके soft body क्या मतलब होता है soft यानि कि नरम तवचा होगी हाँ पे नरम काय होगी soft body होगी परें तूसरे soft body होती है वो एक shell में एक hard covering के अंदर धकी होई होती है ठीक है वो आपके हो जाते है mollusk जैसे कि आपने सिप्पियां देखी होंगी सिप्पियां देखी है सिप्पियों के अंदर आपके चोट-चोटे organisms आते हैं आपने Chinese खाते रहते हैंगी आपने रील्स और देख्यूंगी ग्азिट बोग्य आपके अंदर된 के ऐ दिए आकगी सिप् Bub का थे आपने कि रहते हैं सिप्प खोलते हैं एक पृड ल निकालेड़ेते पृड निकाल लेके अ को सिप्पियों कोखा लाकि उपका होगा है ना, तो वह आपका किसके अंदर आता है, वो आता है, मुलस्क के अंदर, इसके अंदर आता है, तो यहाँ पर याद रखना इस शीज को, एंक चीज जो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्या, कि जो सोफ्ट बोडी होती है न यहाँ पर, चलो यहाँ पर लिख कवर को कई कि कैल्सी फैरस कवर होता है कैसा होता की अधार आपका यानि कैल्सियम का बना हुआ होता है पहली चीजी दूसरी चीज यहां पे आपकी हैड़क बोडी छीफ यह चीज अछी से ब्लिबाजित होते हैं अच्छे से बने हुए होते हैं, समुंदरी मोती बनाने वाला कोरल रीफ, बिल्कुल बिल्कुल, ठीके और दूसरी बात, यहां पे आपके कुछ मोलस्क जो हैं, वो आपके कैसे होती है, एक्वेटिक होती है जलिय होती है, साथ में आइसा कोई फिक्स नहीं है, कि वो आपके जलिय ही होंगे, वो आपके एक्वेटिक होने के साथ साथ, टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं यानि कि जमीन वाले भी हो सकते हैं, ठीके, दोनों जगे पाई चाते हैं, जमीन पे भी और आपके बात करो स्नेल की, किस साथ सुनेल की है यहां पे की देखा ऑगा कुछ ऐसी चलती है बीक्रा theorी की यहां पेश maker रिख रच, इसके ऊपर आसा है देखा होगा ऐसा वाले गनाइशे को बिल्कुल भई, बिल्कुल, चलो, अब यहां पर एक चीज आ जाती है, यहां पर इंपोर्टेंट चीज क्या जाती है, मोलस्के अंदर, मोलस्के अंदर इंपोर्टेंट चीज यह आती है, कि यहां पर रेस्परेशन होते हैं, यहां पर टीनीडिया यूज होते हैं, क्या होत वाला ठीक है यहां पर more than one gil होता है टीनीडिया क्या होता है टीनीडिया होता है more than one gil धेर सारे गिल होती है वहाँ पर धेर सारे गिल्स होगे उनको collectively यमें कनाम दे देते हैं टीनीडिया वहाँ पर आपका Moluska, इसी प्रकार से क्या होता है? Respiration होता है यहाँ पे आपके पास एक चीज आती है Hemocille क्या आता है? यहाँ पे आपके पास? Hemocille आती है Hemocille का मतलब होता है यहाँ कि जो blood cavity होती है वो cavity किसी liquid से filled up होती है जिसको हम बोलते हैं Hemocille वहाँ पे से कोई blood वाला scene नहीं होता है blood वाला scene नहीं होता है कि blood होएगा आपके organism में नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है वहाँ पे hemo seal होता है वहाँ पे आपके पास ठीक है अब यहाँ पे एक चीज आ जाती है आप लोगों के पास क्या आ जाता है यहां पर आता है आपके पास metanephridia excretion के लिए यहां पर एक word आ जाता है use करते है metanephridia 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 होता है sack like kidney क्या होती है sack like kidney मतलब well developed नहीं होती है परन्तु खलकी फुलकी developed होती है जिसको हम कहते है sack like kidney पता है बैच में हाँ सब हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं किता हर चीज वहाँ पर आपकी cover हो जाएगी फता है बैच में कोई भी चीज हो वो चीज वहाँ पर हो जाएगी मुख को गिसने के लिए अंग होता है जिसे रेडुला कहते हैं वाबई यहाँ पर भी एक तीज याद रखेंगे यहाँ पर भी आपके organism कैसे होते हैं हर्मा फ्रोडाइट होते हैं हर्मा फ्रोडाइट होते हैं परनतो sexual reproduction होता है इसके अंदर भी a sexual नहीं होता है यहाँ पर भी a sexual जो है absent हो जाता है अगर examples की बात करूँ तो examples आप यहाँ पर लिख लेज़े, काफी सारे examples तो मैं आपके नहीं बताऊंगे, एक दो ही बता देती हूं, जैसे कि आपका octopus, जैसे कि आपका octopus, जैसे कि अपका octopus, जैसे कि आपके नाम देते हैं, जैसे कि आपके और भी बहुत सारे हो जाते हैं, जैसे कि आप एक वर्ड और लिख सकते हैं, नियो प्लीनिया पर यहां पर इंपोर्टेंट ऑक्टोपस है यह याद रखना इसको हम डैविल फिश कहते हैं ऑक्टोपस को इंपोर्टेंट ठीके खुला प्रिसंशन से इतना नहीं करना है जो इंपोर्टेंट है वो करा दो कोई तिकत वाली बाद नहीं है ठीके अब यहा देटा और को डेटा सिर्फ तीन ही फाइलम हमारे रहे गई हैं सिर्फ तीन ही फाइलम हमारे क्या है रहे गई है इसको हम करेंगे कल और आप सभी अच्छों को में चीज बताना चाहती हूं प्लीज थोड़ा ध्यान से सुनिएगा कहना क्या चाह रही हूं मैं सिर्फ इतनी सी 99 के अंदर मिल रही है तो आप हर चीज को आज आप वहाँ से ले सकते हैं जैसे कि मैं आपको भी दिखा देती हूँ कि आप यहाँ पर जाएंगे अरे-अरे, courses पर जाएंगे courses के अंदर अरे, यह कौन सा खुल गई यहाँ पर चलो हम अपना अड़ा स्टोर अलग से खोल लेते हैं है ना, अड़ा 24-7 डालते हैं यहाँ पर यहाँ पर आपकी ऊपर चीज़े सबसे पहले ही आएगी ठीके, और यहाँ पर जाएंगे आप all courses में, फिर आपका state exam यहाँ पर राजस्थान और राजस्थान का शक्राव की भादreiben RS MSSB में जाओगे 9.99 का भी, ठीका, ठीक के इन होता है की नहीं होता है यह मैंने पर अपरा data डालते ही आपका यहां पे एक कम हो जाता है साथ में अगर मैं बात करो किस चीज की महापैक की बात करो तो महापैक भी आपका यहां पे कम हो जाता है क्या हो जाता है कम हो जाता है हर चीज आज आज आपको 99 में मिल रही है तुप कोपन क्या मिल गया कि exact results Y443R अभी अगर आप देखेंगे कि हमने यहाँ पे कुपन लगाया है जिस कुपन का क्या है कॉड कोड है यहां पे Y443R जैसे ही आपने और लगाया आपका जो राजस्थान महापै्क है वो आपको 945 रुपय में मिल गया है इतना कम तो कुछ भी नहीं मिलेगा और कमाल की बात यह है कि अगर आपके पास राजस्थान का महा पैक है ना तो आप किसी भी क्लास में किसी भी चीज में एंट्री ले सकते हैं जैसे कि अगर मैं बात करूँ आपको फतर बैच ही लेना ह क्या तो यहां पर आप देखेंगे तो महा पैक के अंदर लिखा हुआ है कि आपको यहां पर यदि आप राजस्थान सीटी आरस MSSB LTC जूर्निट अकांट सारे के सारे जितने भी पेपर कर रही हैं यह कितने सारे पेपरों के नाम लिखे हो यह सभी क्लास सिर्फ एक महा प मिल जाएंगे जितने सीरिज लेनी है वो भी आपको free of cost महा पैक में मिल जाएंगी रिवीजेन बैठ चेए वह भी आपको free of cost महा पैक मीलेगा e-books भी आपको महा पर मिलेंगी जो हम क्लास पढ़ाते हैं वह record हो आपकी एप में ही रहती है तो वह recorded वीडियो भी आपको महा ह अगर आपको वहां पर कोई ऐसा हम कुछ इवेंट करा रहे हैं किसी और की कुछ मीटिंग करा रहें कोई अच्छी सी फैकल्टी है या फिर कोई अच्छा सा आपका कोई अच्छा से अहोदे पर कोई इनसान बैठा है तो कई बार में इंट्रेक्टिव क्लास इस विकराते तो अब दूसरे टॉपिक्स है और यह आपके अलग से बादाजी, केमेस्ट्री, फिसिक्स, और करा इंट अफियर, प्वालिटियोरी को हर सब्जिक्ट आपका वहां पर कवर होगा और आपको पता तो है यह महां पर आप ले लेते हैं तो आपके तो फाइदा ही है कोई भी क् कर पाते हैं तो अगर आप प्रिपेर करना चाले तो आपके पास बहुत अच्छा मोका है अभी आपको बस करना क्या है वहां पर कोड लगाना है ठीक कोड यही लगाईगा जो है वाई-4-4-3-R इस कोड से आपको कितना हो जाएगा महा और मैं सुझेस्ट कर रही हूँ महा पैक की है तो महा पैक लेलो नहीं और फाइदा है हर चीज़ आपको मिल जाएगी ठीक है तो अभी के लिए अभी के लिए हम लेते भई आपसे अलविदा कल फीर मिलेंगे आपसे ठीक एक बजे ठीक है और आज शाम को चार बजे मिलेंगे रीट की क्लास में ठीक है शाम च झाल झाल